Welcome बच्चों, हम पढ़ रहे थे कक्षा 6 गणित पाठ 2, जिसमें हम पढ़ रहे थे पूर्ण संख्याओं पर संक्रियाएं। इसमें हमने जोड़ और घटाने की संक्रियाओं के गुणधर्मों को देख लिया था। आज के वीडियो में हम पूर्ण संख्याओं में गुणन के गुणधर्मों को देखेंगे और जानेंगे। तो चलिए अपने टॉपिक पे चलते हैं बच्चों। आज का हमारा टॉपिक कह रहा है पूर्ण संख्याओं में गुणा के प्रगुण। पहला जो प्रगुण हमें देखना है गुणन का संवरक प्रगुण। ठीक है, चलिए देखते हैं। इसमें कह रहा है कि पूर्ण संख्याओं के युग्म लीजिए, जैसे कि जीरो आठ, पांच तीन, सात तेरह और छह पांच, और युग्म की संख्याओं को परस्पर गुणा करने पर देखते हैं कि प्रत्येक संख्या में गुणनफल एक पूर्ण संख्या है। देखिए यहाँ पे इन्होंने दिखाया हुआ है शून्य और आठ का आप गुणनखंड करेंगे तो आपको शून्य मिलेगा जो कि एक पूर्ण संख्या होगी। पांच और तीन का गुणनखंड करेंगे पंद्रह मिलेगा, वो भी एक पूर्ण संख्या होगी। सात और तेरह का गुणनफल करेंगे तो इक्यानवे आएगा, ये भी एक पूर्ण संख्या होगी। छह और पांच का गुणनखंड करेंगे तो तीस आएगा और ये भी एक पूर्ण संख्या होगी बच्चों, क्योंकि हमें पता है कि शून्य से लेके अनंत तक सभी संख्याएं क्या होती हैं, पूर्ण संख्याएं होती हैं। देखिए पूर्ण संख्याएं गुणा के संवरक नियम का पालन करती हैं। ठीक है, इसे हम निम्नांकित संख्या रेखा द्वारा समझ सकते हैं। तो देखिए पहले इन्होंने दो गुणे चार बराबर आठ इन्होंने यहाँ पर रिप्रेजेंट किया। देखिए दो को चार बार, दो एक, दो तीन और चार बार चले तो हम कहाँ पहुंचे बच्चों, हम पहुंच रहे हैं आठ पर। ठीक है, तो क्या आठ एक पूर्ण संख्या है? तो हाँ, आठ एक पूर्ण संख्या है। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि संख्या रेखा पर पूर्ण संख्याओं के जोड़े जैसे छह, चार, पांच, आठ, तीन और दस में प्रत्येक के गुणनफल प्राप्त कीजिए और जांच करिए कि क्या गुणनफल एक पूर्ण संख्या है। तो आपसे कह रहा है कि आप एक संख्या रेखा लीजिए और उस पर जो है आप इन सभी संख्याओं के गुणनफल ज्ञात कीजिए और पता करिए कि क्या गुणनफल एक पूर्ण संख्या है। ठीक है, तो इसको करने के लिए हम वापस चलते हैं अपने टॉपिक पे। यहाँ हमसे कह रहा है जो युग्म हमें सॉल्व करना है वो छह गुणे चार। तो देखिए हम छह पॉइंट चलेंगे एक बार, फिर हम छह चलेंगे दो बार, फिर हम छह चलेंगे तीसरी बार और फिर हम छह चलेंगे चौथी बार। तो हमारा जो आंसर आएगा बच्चों वो क्या आएगा, देखिए वो आ जाएगा आपका चौबीस। क्या आएगा? छह गुणे चार बराबर चौबीस। तो क्या चौबीस एक पूर्ण संख्या है? तो हाँ, यह एक पूर्ण संख्या है। इस तरह से हमें हल करना है बच्चों। नेक्स्ट जो हमारे युग्म है, देखिए वो है पांच गुणे आठ और दूसरा है हमारा तीन गुणे दस। तो ये आपका होमवर्क है, इसको आप अपने घर पे इस तरह से लाइन खींच कर करें। यहाँ पर जो कि स्केल से मैंने नहीं किया है, आप स्केल से करेंगे तो एकदम एग्जैक्ट दूरी लेकर आपको करना है। ये प्रोसेस पिछले के वीडियोस में मैं आपको समझा चुकी हूँ। हमारा निष्कर्ष क्या निकला बच्चों कि पूर्ण संख्याओं का गुणनफल सदैव पूर्ण संख्या होता है। कोई भी दो पूर्ण संख्याओं का अगर हम गुणनफल कर रहे हैं तो उनका गुणनफल हमेशा क्या होगा? पूर्ण संख्या होगा। यह गुणन संक्रिया का संवरक प्रगुण है। इसी तरह हमने योग में देखा था कि जब हम दो पूर्ण संख्याओं का योग करते थे तो हमारी पूर्ण संख्या ही प्राप्त होती थी। जब हम दो पूर्ण संख्याओं के गुणन करते हैं तो हमें जो गुणनफल प्राप्त होता है वो भी एक पूर्ण संख्या होती है। नेक्स्ट हमारा प्रगुण है गुणा का क्रम विनिमय प्रगुण। अब हमने योग में क्रम विनिमय प्रगुण देखा था कि क्रम बदलने पर संख्या पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था, उसी तरह अब हम गुणन में देखेंगे। तो देखिए पूर्ण संख्याओं के कुछ जोड़े जैसे तीन पांच दो सात नौ तेरह लीजिए। पहली संख्या का दूसरी संख्या से तथा दूसरी संख्या का पहली संख्या से गुणनफल कीजिए। पूर्ण संख्या युग में उनके क्रम को बदल देने पर भी गुणनफल समान होता है। जैसे तीन गुणे पांच भी पंद्रह होगा और पांच गुणे तीन भी पंद्रह होगा। और बाकी जो दोनों हमें दिया था उसको हम यहीं करके देख लेते हैं। देखिए दो गुणे सात क्या होगा बच्चों? चौदह, और सात गुणे दो भी क्या होगा? चौदह। नौ गुणे तेरह क्या होगा बच्चों? एक सौ सत्रह, और तेरह गुणे नौ भी क्या होगा? एक सौ सत्रह। तो यानी गुणन के जो आपकी संख्याएं हैं उनका क्रम बदल देने पर गुणनफल पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है। तो इस जो हमारा प्रगुण है इसको हम क्या कहते हैं? देखिए पूर्ण संख्या युग्म में उनके क्रम को बदल देने पर भी गुणनफल समान होता है। इसे गुणन संक्रिया का क्रम विनिमय प्रगुण कहते हैं। फिर हमसे कह रहा है कि संख्या युग्म दो तीन बारह पांच छह चार और जीरो सात द्वारा गुणा के क्रम विनिमय प्रगुण की पुष्टि कीजिए। तो हम कर लेते हैं बच्चों। पहला जो देखिए बच्चों हमारा ग्रुप था दो और तीन का, तो दो गुणे तीन हम करेंगे तो आ जाएगा छह, और तीन गुणे दो भी करेंगे तो आएगा छह। नेक्स्ट हमारा था बारह और पांच, तो बारह गुणे पांच आ जाएगा आपका साठ, और पांच गुणे बारह भी आपका आ जाएगा साठ। नेक्स्ट हमारा छह और चार है, तो छह गुणे चार करेंगे तो भी चौबीस आएगा बच्चों, और चार गुणे छह करेंगे तो भी चौबीस आएगा।
नेक्स्ट हमारा है शून्य और सात, तो शून्य गुणे सात भी शून्य आएगा और सात गुणे शून्य भी शून्य आएगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि गुणनफल पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है अगर हम संख्याओं का क्रम बदल दे रहे हैं। तो इससे हम सिद्ध कर पा रहे हैं कि गुणन में क्रम विनिमय का प्रगुण होता है बच्चों। चलिए वापस से अपने टॉपिक पे चलते हैं। शून्य का गुणन प्रगुण यानी शून्य का किसी पूर्ण संख्या में गुणा करने पर क्या प्रभाव होता है। तो निम्नांकित गुणन सारणी में रिक्त स्थानों को भरिए। शून्य गुणे शून्य शून्य होता है, यहाँ पे कह रहा है शून्य गुणे दो ये भी शून्य होगा और दो गुणे शून्य भी शून्य होगा, तीन गुणे शून्य भी शून्य होगा और शून्य गुणे तीन भी शून्य होगा। फिर यहाँ पे कह रहा है कि कुछ संख्याएं स्वयं लेकर शून्य से गुणा कर कर गुणनफल का अवलोकन कीजिए। तो हम यही कर लेते हैं, देखिए हम कर लेते हैं सात गुणे शून्य, अभी हमने ऊपर किया था तो शून्य आया, छह गुणे शून्य कर लीजिए शून्य आएगा, सौ गुणे शून्य भी करेंगे बच्चों तो क्या आएगा, शून्य आएगा। तो इससे हमारा क्या निष्कर्ष निकलता है बच्चों कि किसी पूर्ण संख्या और शून्य का गुणनफल सदैव शून्य होता है। किसी भी पूर्ण संख्या में यदि हम शून्य से गुणन कर रहे हैं तो गुणनफल हमेशा शून्य ही आएगा। नेक्स्ट कह रहा है कि गुणन का तत्समय अवयव यानी मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, ध्यान रखेंगे कि मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या होगी, जिससे मल्टीप्लाई करने पर संख्या पर कोई भी प्रभाव ना पड़े। तो निम्नलिखित गुणन संक्रिया सारणी में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे देखिए एक गुणे शून्य या शून्य गुणे एक क्या आएगा, हमेशा शून्य। एक गुणे एक क्या आएगा, एक। दो गुणे एक या एक गुणे दो क्या आएगा, दो। एक गुणे तीन या तीन गुणे एक क्या आएगा, तीन। तो हमेशा हम देख रहे हैं कि हमें पहली जो हमारी संख्या है, पहली संख्या जिसमें हम गुणनफल कर रहे हैं वही संख्या प्राप्त हो रही है। कह रहा है कि कुछ संख्याएं जैसे पांच, आठ, सत्रह, इकतीस आदि लेकर उन्हें एक से गुणा कीजिए। प्रत्येक बार आप देखेंगे कि गुणनफल वही संख्या है जिसमें आप एक से गुणा करते हैं। तो हम कर लेते हैं पांच गुणे एक पांच, आठ गुणे एक आठ ही आएगा, सत्रह करने सत्रह और इकतीस करने इकतीस। तो सही बात है कि हर बार वही संख्या है जिसमें हम एक से गुणा कर रहे हैं। तो निष्कर्ष हमारा क्या निकल रहा है, किसी पूर्ण संख्या और एक का गुणनफल हमेशा वही संख्या होती है, इसलिए एक को गुणन का तत्समयक अवयव कहते हैं। इसलिए एक को हम गुणन का तत्समयक अवयव कहते हैं। जबकि बच्चों योग का तत्समयक अवयव क्या था, योग का तत्समयक अवयव शून्य था। ध्यान रखेंगे कि किसी भी पूर्ण संख्या में जब हम क्या जोड़ते हैं शून्य, तो उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। उसी तरह किसी भी पूर्ण संख्या में यदि हम एक से गुणा करते हैं तो उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। इसलिए एक जो है वो किसकी क्या है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है पूर्ण संख्याओं के लिए, जबकि शून्य क्या है, पूर्ण संख्याओं के लिए एडिटिव आइडेंटिटी है। तो ये दोनों को आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। गुणन का साहचर्य प्रगुण, गुणन का साहचर्य प्रगुण कह रहा है कि इन्हीं तीन पूर्ण संख्याओं को लीजिए जैसे तीन, आठ और पांच।
सर्वप्रथम पहली का दूसरी से गुणा कीजिए और गुणनफल का पुनः तीसरी संख्या से गुणा कीजिए। तीनों का परिणामी गुणनफल लीजिए, फिर दूसरी का तीसरी से गुणनफल से पहली का संख्या में गुणा करने के बाद परिणामी गुणनफल लिखिए। तो यहाँ पे देखिए क्या दिखाया, पहली गुणे दूसरी संख्या गुणे तीसरी संख्या बराबर हो जाएगी पहली संख्या ब्रैकेट में दूसरी संख्या गुणे तीसरी संख्या। यानी ये कह रहा है कि पहले हम ग्रुप बना लें पहली संख्या और दूसरी संख्या का, उनका गुणनफल कर लें, फिर उसका गुणा हम तीसरी में करें। जबकि दूसरी तरफ हम क्या करें, दूसरी और तीसरी संख्या का गुणनफल करें, तब उसमें पहली संख्या का गुणनफल करें। तो हम देखेंगे कि दोनों स्थितियों में तीनों संख्याओं का गुणनफल समान है। इस प्रकार तीन अन्य पूर्ण संख्याओं को लेकर जांच कीजिए। तो अभी हम पहले इन्हीं को लेकर जांच कर लेते हैं, अभी तो हमने इसी को नहीं किया, ठीक है। तो चलिए हम वापस से अपने पीपीटी पे चलते हैं। हमसे कह रहा है कि तीन आठ और पांच, तीन आठ और पांच, तीन संख्या हमने ली। पहले हमें क्या करना है, तीन गुणे आठ तब गुणे पांच, और दूसरी साइड हमें क्या करना है, दूसरी साइड हमें करना है तीन को अलग कर लेना है, तीन गुणे आठ गुणे पांच, इधर हमारा हो जाएगा चौबीस गुणे पांच, और इधर हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, इधर हमारा हो जाएगा आठ पच्चीस चालीस गुणे तीन। तो यहाँ पे हम करेंगे तो हमारा आ जाएगा चार पच्चीस बीस, दो हासिल, पांच दूनी दस, दो बारह, एक सौ बीस, और इधर हमारा क्या आ जाएगा तीन दूनी तीन चौक बारह, एक सौ बीस इधर। तो आप देखेंगे कि दोनों साइड जो है हमारा संख्या जो है वो सेम है बच्चों, दोनों साइड संख्याओं पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है। इन्हीं तीन पूर्ण संख्याओं के सतत गुणन की संक्रिया में संख्याओं के क्रम को परिवर्तित करने पर गुणनफल अपरिवर्तित रहता है, अतः गुणन की संक्रिया पूर्ण संख्याओं में साहचर्य है, यानी गुणन की संक्रिया पूर्ण संख्याओं में साहचर्य है। पूर्ण संख्याएं छह, नौ और ग्यारह लेकर गुणा के साहचर्य नियम की पुष्टि कीजिए। तो चलिए हम ले लेते हैं और इसको कर लेते हैं एक बार। छह, नौ और ग्यारह लेकर हमें गुणन के साहचर्य नियम की पुष्टि करनी है। तो चलिए पहले में क्या हो जाएगा, छह गुणे नौ गुणे ग्यारह, नौ छह चौवन गुणे ग्यारह, क्या हो जाएगा बच्चों, आ जाएगा हमारा पांच सौ चौरानवे। दूसरे साइड कर लेते हैं, यहाँ हो जाएगा हमारा छह गुणे नौ गुणे ग्यारह, तो ये हो जाएगा छह गुणे निन्यानवे। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा, यहाँ भी हमारा आ जाएगा पांच सौ चौरानवे। आप देख रहे हैं बच्चों कि दोनों साइड जो है वो हमारे गुणनफल जो है वो सेम टू सेम है बच्चों। तो इस तरह से हमने छह, नौ और ग्यारह लेकर गुणन के साहचर्य नियम की पुष्टि कर ली है। नेक्स्ट हमारा प्रगुण कह रहा है बच्चों, गुणन संक्रिया का योग पर वितरण। पूर्ण संख्याएं तीन, छह और आठ लीजिए और दिखाइए कि पहली संख्या से दूसरी तथा तीसरी संख्या के योग का गुणनफल पहली संख्या का दूसरी संख्या और पहली संख्या का तीसरी संख्या के गुणनफल के योग के बराबर होता है। इसी प्रकार तीन अन्य पूर्ण संख्याओं को लेकर भी जांच कीजिए। तो चलिए हम पहले जांच कर लेते हैं तीन, छह और आठ लेकर। देखिए बच्चों, हमें कह रहा है कि हमें क्या करना है कि पहली संख्या का गुणा करना है दूसरी और तीसरी संख्या के योगफल में। दूसरे साइड हमें क्या करना है कि पहली संख्या का दूसरी संख्या से गुणनफल करना है और उसे जोड़ना है पहली संख्या के तीसरी संख्या से गुणन से, और चेक करना है कि क्या दोनों बराबर है। तो हम कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पे हमारा आ जाएगा तीन गुणे आठ छह चौदह, तीन चौक बारह और तीन निकलने तीन एक चार, इधर आ गया हमारा बयालीस। इधर कर लेते हैं छह त्रिक अट्ठारह और आठ त्रिक चौबीस, आठ चार बारह के दो, दो एक तीन और चार, तो दोनों साइड हमारे बराबर हैं। ठीक है, तो चलिए हम अपने टॉपिक पे चलते हैं वापस से। किन्हीं तीन पूर्ण संख्याओं के लिए पहली संख्या गुणे दूसरी और तीसरी संख्या का योगफल बराबर होगा पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या धन पहली संख्या गुणे तीसरी संख्या से। इसे हम गुणन संक्रिया का योग पर वितरण प्रगुण कहते हैं। कौन सा प्रगुण है बच्चों? गुणन संक्रिया का योग पर वितरण प्रगुण। उसके बाद कह रहा है कि ये तीन हमें दिए हुए हैं, नौ गुणे आठ धन चार, नौ गुणे आठ धन नौ गुणे चार, छह गुणे दस धन सात और छह गुणे दस धन छह गुणे सात, ग्यारह गुणे बारह धन आठ, ग्यारह गुणे बारह धन ग्यारह गुणे आठ। तो इसमें से बच्चों ये पहला वाला मैं आपको करके दिखा रही हूँ, बाकी दोनों आपका होमवर्क हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए पहला वाला हम कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हो जाएगा हमारा नौ गुणे बारह, तो नौ को नौ दूनी अट्ठारह, हासिल लगा एक, नौ इक्यानवे नौ और एक दस, बारह नवा एक सौ आठ, आप डायरेक्ट भी कर सकते थे। और उसके बाद नौ आठ बहत्तर धन नौ चौक छत्तीस, जोड़ लीजिए छह दो आठ सात तीन दस, तो दोनों साइड हमारी बराबर है। तो यहाँ पे हम सिद्ध कर पा रहे हैं कि गुणन संक्रिया का योग पर वितरण प्रगुण है। नेक्स्ट हमारा प्रगुण कह रहा है बच्चों, गुणन का घटाने पर वितरण। कह रहा है पूर्ण संख्याएं चार, आठ और पांच लीजिए और दिखाइए कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या ऋण तीसरी संख्या बराबर होगी पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या ऋण पहली संख्या गुणे तीसरी संख्या। देखिए यहाँ हो जाएगा आठ में से चार जाएगा तो यहाँ आ जाएगा चार और नौ चौक छत्तीस। यहाँ पे हम करेंगे आठ नवा बहत्तर माइनस छत्तीस, तो माइनस करेंगे बारह में से छह गया छह और छह में से तीन गया तीन, तो दोनों साइड हमारी इक्वल आ रही है। तो यहाँ पे हमारा क्या सिद्ध हो रहा है कि गुणन का घटाने पर वितरण नियम लागू है, यानी गुणन में घटाने पर भी वितरण नियम लागू होता है। तो चलिए हम अपने वापस से टॉपिक पे चलते हैं।
अतः गुणन का घटाने पर वितरण नियम लागू है। उसके बाद देखिए बच्चों, ये हमारा अभ्यास सी सेकंड सी है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। यहाँ पर बच्चों हम हमने देखा पूर्ण संख्याओं का गुणन प्रक्रिया पर प्रगुण। पहला प्रगुण जो हमने देखा बच्चों, वो हमने देखा कि गुणन का संवरक प्रगुण, यानी कि अगर जो है हम दो पूर्ण संख्याओं का गुणनफल करते हैं तो प्राप्त संख्या जो है वो हमारी हमेशा पूर्ण संख्या ही होगी। सेकंड हमने देखा गुणा का क्रम विनिमय प्रगुण, यानी अगर दो पूर्ण संख्याएं हमने ली हैं और उनके क्रम को बदल दे रहे हैं तो हमारा जो गुणनफल है उस पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है। नेक्स्ट हमने देखा शून्य का गुणन प्रगुण, यदि हम किसी पूर्ण संख्या में शून्य से गुणनफल करते हैं तो प्राप्त संख्या हमेशा शून्य ही होगी। ठीक, नेक्स्ट हमने देखा कि जैसे हमने योग का तत्समक अवयव शून्य को मान देखा था, उसी तरह हमने गुणन का तत्समक अवयव देखा कौन होता है, एक। किसी भी पूर्ण संख्या में एक से गुणा करने पर हमेशा वही संख्या प्राप्त होती है। नेक्स्ट हमने जो देखा वो देखा गुणन का साहचर्य प्रगुण। यदि हम तीन संख्याओं का गुणनफल कर ले रहे हैं तो पहली दो या आखिरी दो संख्याओं के ग्रुप बना लेने से गुणनफल पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। इसको हम क्या कहते थे, गुणन का साहचर्य प्रगुण। इसी तरह से हमने देखा कि गुणन संक्रिया कर योग पर वितरण, यदि हम पहली संख्या का गुणनफल दूसरी और तीसरी संख्या के योगफल पर कर रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं कि पहली संख्या का दूसरी संख्या से गुणा करके उसमें जोड़ सकते हैं पहली संख्या का तीसरी संख्या से गुणनफल को, और हमारा प्राप्त संख्या हमेशा बराबर होगी। इसी तरह हमने घटाने पर भी देखा तो घटाने पर भी गुणन का वितरण नियम लागू है। तो आज का ये वीडियो हमारा यहीं पर समाप्त होता है बच्चों। I hope आपको सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।